हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। कल मैंने आपको एक वीडियो में प्रोवाइड कराया था कि जो mp board का न्यू अपडेट है वो जून के फर्स्ट वीक में आएगा। लेकिन प्यारे भाइयों, वो तो ऑफिशियली वेबसाइट पर अपडेट तो आएगा ही, लेकिन आज का बहुत बड़ा अपडेट ये है कि मध्य प्रदेश के माननीय शिक्षा मंत्री इंदर सिंह परमार जी ने कहा है कि किसी भी दाम पे ट्वेल्थ का पेपर होना चाहिए। मतलब पेपर ना होने के वो खिलाफ में है। उनका कहना ये है कि ट्वेल्थ के पेपर होने से कई बच्चों के भविष्य बेहतर हो सकेंगे। यदि ट्वेल्थ का पेपर नहीं होगा तो बच्चों का भविष्य जो है अंधकार में जाएगा। तो किसी भी परिस्थिति में ट्वेल्थ का पेपर होना चाहिए। और दूसरी बात यह है कि माननीय सीएम जी ने आज अपने भाषण में कहा है, आप लोग देखे होंगे कैबिनेट में बैठक हुई थी, उसके पहले उन्होंने अपने भाषण में बोला है कि 30 जून को हम ये अवगत करा देंगे किस प्रकार से लॉकडाउन खोला जाएगा। और ये तय भी हो चुका है कि एक एक जून से लॉकडाउन खुलेगा धीरे धीरे करके। अब जो ऑफिशियली वेबसाइट पे जो आपको रिटर्न मिलेगा वो एक जून के बाद ही मिलेगा, मतलब फर्स्ट वीक में मिलेगा। तो आपका पेपर कब होगा क्लियर समझ लीजिए, जून से मतलब 20 दिन बाद, कहने का मतलब एक जून से 20 दिन बाद लगा लो तो 20 जून के बाद ही, समझ रहे, यानी 25 जून लगभग। यदि जून के फर्स्ट वीक में 5 तारीख को भी आपका टाइम टेबल आ जाता है, आपका डेट आ जाता है, तो 25 जून तक आपका पेपर स्टार्ट हो सकता है। ठीक है, ये क्लियर मैं बता रहा हूं। और कई सारे बच्चे तो अभी भी संशय में हैं, कई सारे बच्चे तो कैंसिल कराने में लगे हुए कि हे भगवान कैंसिल हो जाए। लेकिन मैं अपने चैनल में अधिकांश ऐसे बच्चों को देखा हूं जो कि मेहनत किए हैं वास्तव में और आज भी सोचते हैं कि पेपर होना चाहिए। कई बच्चे व्हाट्सएप पे भी मैसेज किए हैं कि सर किसी भी दम पे पेपर रुकना नहीं चाहिए, पेपर होना चाहिए। हमने साल भर, पूरा साल भर हमने रात दिन करके मेहनत की है, हमारी मेहनत बेकार नहीं होना चाहिए। तो मैं तो सबसे पहले उन भाइयों को सलाम करता हूं जिन्होंने बेहतरीन ढंग से पढ़ाई किया है, क्योंकि जो आपका स्टडी है वही आपको आगे चलकर काम में आएगा। ना पढ़ने वाले बंदे आगे चलकर हमेशा पछताएंगे। तो अभी भी भाइयों जो सो रहे हैं, जो बिल्कुल नहीं पढ़ना चाहते, जिनके मन की आत्माएं भटक रही है, जो भी अपने रास्तों से विचलित हैं, तो प्लीज भाइयों जागो और मेहनत करना शुरू कर दो। विगत तीन से चार साल की क्वेश्चनों को उठाओ और उन्हीं प्रश्नों को पढ़ो। जो अभी कुछ नहीं पढ़े उनके लिए मैं बात कर रहा हूं। विगत चार पांच साल के प्रश्नों को उठाओ और उन्हीं उन्हीं प्रश्नों को पढ़ो। मैं गारंटेड कहता हूं कि सिक्सटी परसेंट आपका आ जाएगा। जो सिलेबस कट आउट हुआ है उसे बिल्कुल नहीं पढ़ना है। आपके पास जो भी क्वेश्चन बैंक है उससे भी तैयारी करो। जो मध्य प्रदेश की ऑफिशियली वेबसाइट से डाउनलोड किए थे क्वेश्चन बैंक, वहां से आप लोग उस, उसे पूरा सॉल्व कर लो। विगत वर्षों के प्रश्न सॉल्व कर लो और ब्लूप्रिंट के आधार पर पढ़ाई करो। मेहनत करोगे तभी आगे बढ़ोगे। ये छोटा सा वीडियो इसलिए बना रहा हूं क्योंकि आज मैंने खुद माननीय सीएम सिंह जी का और शिक्षा मंत्री दोनों जी का बयान देखा है प्यारे भाइयों, और उनके दोनों के बयान से निष्कर्ष निकलता है कि हंड्रेड परसेंट पेपर डन है और ट्वेल्थ वालों का पेपर होना भी चाहिए, क्योंकि पेपर होने से प्यारे भाइयों, क्योंकि बहुत लोगों का भविष्य बनता है।
ऐसा है कि यदि किसी का 90 परसेंट बिना पेपर के आ गए तो फिर बच्चा जो 60 परसेंट में आएगा बिना पेपर का तो उसका तो बेकार हो जाएगा। तो जो पढ़ने वाले बंदे हैं पढ़ते रहें, और जो नहीं पढ़ रहे हैं उनको भी मैं संदेश देना चाहता हूं कि पढ़ो नहीं, बाद में पछतावा होगी। तो छोटा सा अपडेट इसलिए बताता हूं क्योंकि आप लोग अवगत रहें, मेहनत करें, अपने आप में मोटिवेट रहें, तीन से चार घंटा फिर भी पूरे दिन में पढ़ाई करें, बिल्कुल जीरो लेवल पर मत रहें। और ये मत सोचना कि जनरल प्रमोशन होगा या कि ओपन बुक होगा, ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। डायरेक्ट आपका सेंटर में पेपर लिया जाएगा क्योंकि स्थिति में बहुत कुछ सुधार हो चुका है। ओके।